हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल LWD job में। Central university non teaching position पर वैकेंसी है, बिल्कुल परमानेंट सेंट्रल गवर्नमेंट की जॉब रहने वाली है। सैलरी काफ़ी अच्छी है। मिनिमम सैलरी की अगर हम बात करें तो लेवल 2 के अकॉर्डिंग 19,900 से लेकर 63,200 सैलरी रहेगी और अधिकतम सैलरी की बात करें तो 1 लाख से ऊपर है। न्यू पेंशन स्कीम के तहत पेंशन की सुविधा रहने वाली है। कोई एप्लीकेशन फ़ीस नहीं देनी है फीमेल कैंडिडेट, SC, ST और PWBD candidate को। चलिए देख लेते हैं, पोस्ट का नाम देखेंगे और बाकी क्वालिफिकेशन सारी चीज़ें चेक करेंगे। नेम ऑफ पोस्ट देखें, ग्रुप बी और ग्रुप सी की पोस्ट है, जिसमें सैलरी जो है अलग अलग है। ग्रुप बी में कहीं पर जो है आपको लेवल 7 के अकॉर्डिंग सैलरी 44,900 से लेकर 1,42,400 तक है और कहीं पर जो सैलरी है ग्रुप बी में ही, जैसे असिस्टेंट की वैकेंसी है, हिंदी ट्रांसलेटर की वैकेंसी है, तो इसमें मास्टर डिग्री जो है अगर आपने किया है हिंदी में तो अप्लाई कर सकते हैं 35,400 से लेकर 1,12,400 तक, ठीक है। इसके अलावा LDC की पोस्ट है, लाइब्रेरियन असिस्टेंट की पोस्ट है, अटेंडेंट हॉस्टल की पोस्ट है, ठीक है।
उसके बाद जो है सैलरी जो है आप देख सकते हैं पोस्ट वाइज सभी की अलग अलग दी हुई है। ये ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक है। एग्ज़ाम होगा तो सिलेबस के लिए आप लोगों को ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। अब बाकी चीज़ें जो हैं देख लेते हैं। ऑनलाइन जो है फॉर्म आपको फिल करना है। यहाँ देखें, the selected candidate shall be governed by the national pension scheme of government of India. तो इसमें नेशनल पेंशन स्कीम जो है आपकी रहने वाली है। आयु सीमा में जो छूट दी जाएगी, SC ST category 5 साल की, OBC 3 साल की, PWBD UR में 10 साल की है, OBC में 13 साल की है। नेक्स्ट जो है SC ST PWBD के कैंडिडेट जो है उनको 15 साल की छूट है, एक्स सर्विसमैन 3 साल की छूट दी गई है। कैसे अप्लाई करना है पूरा प्रोसीजर यहाँ पर लिखा हुआ है, इसे आप जो है रीड आउट करेंगे और फॉर्म अप्लाई करेंगे। सिलेक्शन क्राइटेरिया क्या रहेगा, तो आपका जो है एग्ज़ाम रहेगा और एग्ज़ाम के द्वारा सिलेक्शन होगा। ठीक है, तो आप जो है पूरा पढ़ लेंगे, जो भी स्कीम ऑफ एग्जामिनेशन दिया हुआ है, आपके क्या क्या जो है क्वेश्चन पूछे जाएंगे, कितने मार्क्स का जो है आपका क्वेश्चन पेपर रहेगा, पूरा सिलेबस जो है नीचे दिया गया है। नोटिफिकेशन देखने के लिए ऑफिशियल वेबसाइट पर आएंगे, करियर सेक्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं यहाँ सबसे ऊपर advertisement for non teaching position आपको यहाँ दिख जाएगा। 9 सितंबर से आवेदन स्टार्ट हैं। लास्ट डेट से पहले जो आवेदन कर दें जो भी कैंडिडेट इंटरेस्टेड हैं। Thank you.